Vedanta University के लिए करीब छः हज़ार एकड़ ज़मीन जो सरकार ने अधिग्रहण किया था, उसको Supreme Court ने रद्द कर दिया है और किसानों को वापस मिल गई है। तो किसान उसकी खुशी में उसका जश्न मनाना चाहते थे और उसके लिए मैं मेनली आया हूँ। लेकिन Odisha में जो जिस तरह से सारा काम चल रहा है, ये बहुत ही बहुत ही अनफॉर्चुनेट है, क्योंकि हम देख रहे हैं एक और हमारा केस चल रहा है आयरन ओर माइनिंग का Odisha के बारे में, जिसमें पहले Supreme Court ने बोला कि बहुत सारे इलीगल माइंस यहाँ फंक्शन करने दे रहे थे, बहुत इलीगल एक्सट्रैक्शन हुआ आयरन ओर का। उस पर Supreme Court के कहने पर बीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा पेनल्टी निकाली गई इन कंपनियों से जो उन्होंने अवैध माइनिंग करी थी। अभी भी तीन हज़ार करोड़ से ज़्यादा पेनल्टी नहीं वसूली गई है, जबकि पाँच साल से ज़्यादा हो चुके हैं Supreme Court के फैसले को। और आ, कोई लिमिट नहीं लगाई गई है माइनिंग के ऊपर, बेइंतहा माइनिंग चलने दी जा रही है। जगह जगह ये देखा जा रहा है कि यहाँ Odisha में बड़ी बड़ी कंपनियां जैसे वेदांत है, इन लोगों के साथ सरकार मिली भगत करके हर तरह की इलीगल माइनिंग अलाउ करने देती है। और <clears throat> अगर कोई आदिवासी वगैरह उसका विरोध करते हैं, किसान आदिवासी लोग, तो उनके खिलाफ उनको अरेस्ट कर लिया जाता है, तरह तरह के मुकदमे उनके ऊपर थोप दिए जाते हैं। तो बहुत अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है कि सारा पर्यावरण का नाश किया जा रहा है, सारी खदानें ख़त्म करी जा रही हैं, और जो यहाँ के लोकल आदिवासी और किसान हैं उनको विस्थापित किया जा रहा है, उनको कीड़ों मकोड़ों की तरह ट्रीट किया जा रहा है। मतलब यहाँ के प्राकृतिक संपत्ति को लूटा ज़रूर गया है और उस लूट से थोड़ा बहुत चकाचौंध करने वाली चीज़ें दिखाई जा रही हैं लोगों को, लेकिन जो यहाँ के गरीब किसान आदिवासी हैं उनको तो कीड़ों मकोड़ों की तरह ही ट्रीट किया जा रहा है। हाँ, उनके प्राइवेट सेक्रेटरी ही चीफ मिनिस्टर की तरह ट्रैवल करते हैं। हमने सुना है कि जैसे मुख्यमंत्री ट्रैवल करता है, अब उनके प्राइवेट सेक्रेटरी उनकी तरह ट्रैवल ट्रैवल करते हैं। तो मतलब जो जो पूरा सीन दिख रहा है, ऐसा लगता है कि नवीन पटनायक जी ने यहाँ के जो कॉरपोरेट्स हैं उनको पूरी खुली छूट दे रखी है और अफसरों से कह रखा है कि भाई ये लोग जो करना चाहें उनको करने दो। और यही बात Supreme Court ने इस फैसले में भी बोली है कि Vedanta University ने जो मांगा वो सब आपने दे दिया। उन बोला हमको टैक्स की छूट दे दो तो टैक्स की छूट दे दी। उन किसी ऐसे संस्था ने जिसने एक प्राइमरी स्कूल भी नहीं बनाया, उनके जस्ट कहने पर कि भाई हम वर्ल्ड क्लास यूनिवर्सिटी यहाँ बनाएंगे, आपने तय कर लिया कि आठ हज़ार एकड़ ज़मीन उनको दे देंगे। <laughs> मतलब ये कि हम छः हज़ार किसान की फैमिलीज़ को विस्थापित कर देंगे, यहाँ का सारी प्राकृतिक संपत्ति का को नष्ट कर देंगे। मेरी राय में तो जो किया गया है, जिस तरह से किया गया Supreme Court के फैसले के बाद, ये prevention of corruption act का केस चलना चाहिए कि भाई किसने इस तरह से होने दिया। ये तो सीधा सीधा करप्शन का मामला है।